नमस्कार, स्वागत है फिर से आप सबों का Digital Dream F X में एक बार फिर से। और आज मैं लेके आया हूँ Make Joke of project का सिक्सटीन्थ पार्ट, जो सबको बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार है। वैसे मैं छोटा छोटा स्मॉल स्मॉल जो पार्ट्स मैंने दिया है, जो फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग होता है एनिमेशन के लिए, की फ्रेमिंग के लिए, तो वो मैंने कुछ पार्ट्स में दिया, एक दो पार्ट्स में, जो जिससे आप आप स्टार्ट कर सकते हो। तो आज मैं एक character लूँगा जो हमने character डेवलप किया था इस सीरीज़ के ट्यूटोरियल्स पार्ट्स में, और उस एक character को मैं कोशिश करूंगा आज आपको नॉर्मल Walk Cycle बताने का। बट उतना डिटेल Walk Cycle नहीं होगा, क्योंकि हमारा ये रिग एक बहुत ही लो कैटेगरीज का रिग होता है, बहुत ही लो प्रोडक्शन का ये सिस्टम मैंने बताने की कोशिश किया, because कि मैंने पहले ही बताया था कि ये बहुत डिटेल character नहीं है, बहुत बहुत ही सिंपल वे में आप एक character को बनाना सिखाया आपको, और इसको मैं रिगिंग भी सिखाया। और अब मैं इसके ऊपर एनिमेशन बताता हूँ कि सपोज कि आपको character को दिखाना है चलते हुए, तो इसका बहुत ही लंबा प्रोसेस होता है वैसे, लेकिन आपको एक पहला होता है Walk Cycle बनाना। Walk Cycle अगर आप प्रॉपर कर लेते हो तो आपको पूरा कमांड आ जाएगा आपका, जितने भी कंट्रोलर्स जो बेसिक बना है उसके ऊपर, और उसके बिहाफ पे आप अलग अलग टाइप का आप एनिमेशन कर सकते हो, फेशियल एक्सप्रेशन, लिप सिंकिंग और साउंड सिंक्रोनाइजेशन सब इसके साथ करोगे। और मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि मैं पिछले वीडियो में मैंने अपना WhatsApp नंबर दिया है, वो उन लोगों को जुड़ने के लिए मैं दिया हूँ जो पढ़ना चाहते हैं पार्ट टाइम और इंटरेस्ट लेते हैं कि हम और ज़्यादा अच्छे से सीख पाए, उनके लिए है। तो वही लोग कांटेक्ट करें तो बेटर होगा, क्योंकि टाइम का बहुत ही प्रॉब्लम है। अदरवाइज आप ऐसे पढ़ रहे हो तो आप पढ़ रहे हो, बहुत ही मिनिमम रेट में मैंने एक कोर्स डिज़ाइन किया है आप लोगों का रिकमेंडेशन के हिसाब से। बहुत महंगा रेट नहीं है, अगर आप देखोगे कंपेयर करोगे तो बहुत ही कम रेट में, और मैं ग्रुप पे ही मैं बता पाऊँगा उसका डिटेलिंग। तो चलिए आप मुझे कांटेक्ट कीजिए, फिर मैं बात करूँगा उसके बिहाफ पर। और जल्द ही मैं कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ और इसका जूम क्लासेज होगा, तो चलिए बाकी बातें मैं उसमें करूँगा। बट मैं आज का जो टॉपिक होगा, जो मैं Walk Cycle बताने जा रहा हूँ एक character को लेके, और इसको आप बनाने की कोशिश कीजिए। आपने character अगर रेडी किया है, अगर नहीं किया तो आप प्रीवियस वीडियो को देख के आप character रेडी करो, दो तीन बार आप प्रैक्टिस करो तो अब डेफिनेटली आप डन कर लोगे, क्योंकि वो वीडियो में जो मैंने बनाया है वो रियली में मैंने वो character जस्ट वीडियो के दरमियान मैंने बनाया है, ऐसा नहीं कि बस ट्यूटोरियल के मैंने बना के रखा है वो। तो आप उसको प्रैक्टिस करोगे तो डेफिनेटली सीख पाओगे। अगर नहीं सीख पाओ पाते हो वैसे और भी आपको हेल्प चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट करो। व्हाट्सअप नंबर ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ओके, तो समय पे ही मैं आपको रिप्लाई दे पाऊँगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी बिजी शेड्यूल है मेरा, तो जो बात मैंने कहना था मैंने आपको बता दिया। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पार्ट होगा वो Walk Cycle. तो चलिए हम एक नॉर्मल एक character को ओपन करता हूँ मैं पहले।
ओके, तो सिंपल एक character जो हमने बनाया था, कोई भी एक character ले सकते हैं। सपोज मैंने चिंतामणि को यहाँ से लिया, जो हमने ये लाइब्रेरी में रखा हुआ character को बना के एक character मैंने ओपन किया है। और सबसे पहले ज़ीरो प्रेस करके मैं नॉर्मल मोड पे आ जाता हूँ, पर्सपेक्टिव मोड पे। और आपके लिए मैं शॉर्टकट की ये शॉर्टकट we you are को मैंने ऑन कर दिया ताकि आपको हेल्प मिलता रहे शॉर्टकट की का। ओके, तो ये हमारा जो character था जो हमने रेडी किया हुआ था, जो आप देख सकते हो, लाइक आप जी प्रेस करके देखोगे ये character आपका नॉर्मल character, ये बहुत ही एडवांस रिग नहीं है, जिस एक्सपेक्टेशन का character है उसके हिसाब से मैंने रिग किया है। इवन ये एडवांस रिग में नहीं आता, ये बेसिक रिग में कहलाता है। चलो ये character जो आप देख रहे हो हमारा ये character पहले से क्रिएटेड है। अब मैं इसके ऊपर एनिमेशन करूँगा। जैसे इसका अगर मैं हेड को देखूं, हेड को भी मैंने रिग किया था। Then इसका माउथ के लिए मैंने यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ ऑब्जेक्ट मोड में, तो सिंपली मैंने ये इसका फेशियल एक्सप्रेशन भी बनाया था। लाइक ये अप अप डाउन माउथ करेगा तो ये कैसा वर्किंग हुआ इसका, प्लस ये स्माइल करेगा तो क्या होगा। अगर मैं इसको स्माइल कराना चाहता हूँ तो स्माइल भी होगा, थोड़ा हैप्पी होगा। वैसे ही मैं अगर मैं इसका आईब्रो को सिलेक्ट करता हूँ, दोनों को कंट्रोल करते हो बारी बारी से आप ऐसे इसका एक्सप्रेशन चेंज कर सकते हो कि एंग्री मोड में आएगा और इसका फेस का एक्सप्रेशन कैसा होगा। स्माइल को अगर मैं कम कर दूँ तो आप देखोगे फेस का इसका एक्सप्रेशन ही चेंज हो जाता है। ओके, तो अभी हमें स्टार्ट करनी है कि इसे हम Walk Cycle कैसे सिंपल बनाएंगे। उससे पहले मैं आपको एक रेफरेंस, एक इमेज दिखाना चाहूँगा। और ये इमेज मैंने डाउनलोड किया हुआ है, आप ये गूगल पे देख सकते हो ये इमेज। तो आप ध्यान से मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि जो Walk Cycle का जो एक्चुअली गेटिंग स्टार्ट एक सेकेंड का एक Walk Cycle होता है, जैसे लेफ्ट और राइट, एक बार लेफ्ट राइट चल के जा रहा है तो आप देखोगे यहाँ पे दो लेग्स हैं, तो एक लेग का लेफ्ट दूसरा का राइट मिला करके आपको ट्वेंटी फाइव फ्रेम्स का एक सेकेंड हिसाब से अगर लेके चलो तो, वैसे आप अगर कैलकुलेशन के हिसाब से जा सकते हो कि आप थर्टी फ्रेम का भी बना सकते हो पर सेकेंड एनिमेशन के हिसाब से। और मैं इसमें जो बताने जा रहा हूँ ये ट्वेंटी फाइव फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से मैं एनिमेशन बताने जा रहा हूँ, तो ध्यान दीजिएगा। और ये जो चार्ट को अगर आप दो तीन बार देख के आप प्रैक्टिस करोगे, बहुत ही टफ होता है वैसे Walk Cycle कहते हैं लोग, बट आप प्रैक्टिस करोगे तो इसको सिंपली समझ सकोगे। अगर ये Walk Cycle समझ लो तो आप कोई भी डिटेल character को भी आप Walk Cycle थोड़े से एफर्ट और ज़्यादा लगा के डिटेल करके आप कर सकते हो। तो चलिए मैं पहले बताना चाहता हूं कि ये जो आप पोजेस देख रहे हो, which is the contact contact pose, down pose, passing pose, pick point and contact again. ये क्या है कि ये पहला फ्रेम, चौथा frame, seven frame, tenth frame और थर्टीन फ्रेम, एक एक वॉक आपका वन साइड का वॉक होता है। सिमिलरली इसको अगर हम अपोजिट कर दें ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी फोर फ्रेम तक, तो ये वही रिपीट होता है अगेन। तो हमारा मेन पोज होता है यहाँ पे। तो कॉन्टैक्ट पोज क्या होता है, सबसे पहले देखोगे कि जब बंदा फर्स्ट स्टेप निकालेगा, अगर आप वॉक करता है जो भी character आपका, तो अगर मैं इसको मान के चलता हूँ कि ये राइट है और ये लेफ्ट है, तो लेफ्ट लेग का बैक साइड होगा और ये आपका टो टच होगा अर्थ के ऊपर, और हील टच होगा जो राइट फुट का होगा। और अगेन आप देखोगे दूसरा स्टेप जो होगा, ये स्टेप, ये जो राइट साइड का जो स्टेप देख रहे हो वो, वो स्टेप बिल्कुल फुट प्लांट हो जाएगा अर्थ के ऊपर, और आपका लेफ्ट लेग अप उठेगा, जैसा आप पोज में देख रहे हो। तो मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। और वैसे ही आप पासिंग पोज में जाओगे तो आप देखोगे कि आपका जो राइट लेग है बिल्कुल पासिंग पोज में, और ये आगे की तरफ निकल जाता है लेफ्ट लेग। तो ऐसे ही लेफ्ट राइट करते हुए फिर ये दूसरा पिक पॉइंट्स पे जाता है कि जब ये ये फुट जब आपका लेफ्ट फुट जब आगे आएगा, जैसे पहले राइट फुट था वैसे लेफ्ट फुट आगे आएंगे, तब तक आपका जो ये राइट फुट होगा उसका अगेन टो टच होगा। तो आप ऐसे ही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर से कॉन्टैक्ट पोज होता है, मतलब इस पोज का अपोजिट पोज है ये, ठीक है। आप देखोगे इसका अगर राइट है आगे की तरफ फुट, तो इसका लेफ्ट आगे की तरफ चला जाता है, जैसे ये पोज होके जाता है। अगर इसको आप बहुत ध्यान से देखोगे और लाइन ऑफ एक्शन एक जो दिख रहा है ये वायर में आपको देखोगे ब्लैक ब्लैक जो पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट्स है कि ये पिक पॉइंट है। जब आप देखोगे कि पिक पॉइंट पे जब जाता है तो सबसे हाइट पे रहता है आपका हिप का पोजीशन, मतलब बिल्कुल अप होगा और फिर स्लाइटली डाउन होगा, मतलब ये और ये दोनों एक होगा, और इसमें जो वेरिएशन आता है थोड़ा सा आपका हिप का। तो चलो हम कैसे करेंगे, इसी पोज को हम लोग पच्चीस फ्रेम तक लेके जाते हैं और ये वन से पच्चीस फ्रेम का जस्ट अपोजिट होगा। जैसे वन का पच्चीस फ्रेम अपोजिट होगा, फोर का सोलह फ्रेम अपोजिट होगा, फोर फ्रेम और सोलह frame, seven and nineteen frame passing का अपोजिट होगा, जो इसमें लेफ्ट राइट है वैसे राइट लेफ्ट उसमें हो जाएगा। तो ये फ्रेम का काउंटिंग है प्लस ये पोजीशन है, जो हम इसे बोल सकते हैं पोज टू पोज एनिमेशन भी कर सकते हो, इसको पोजिशनिंग करके हम ऐसे बनाते हैं। तो चलो ये इतना बातें करने से बेटर है कि मैं आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल बताऊं। तो सबसे पहला हमारा कॉन्टैक्ट पोज होता है, उससे पहले हमें ये सोचना होगा कि आपका फ्रेम रेट क्या है एनिमेशन का, then वो कितना फ्रेम का आपको एनिमेशन चाहिए। तो इसको डिसाइड करने के लिए पहले हम इसको थोड़ा सा मैं साइड करता हूँ। इसको डिसाइड करने के लिए आप चले जाओ, सबसे पहले आप देखोगे आउटपुट, सॉरी आउटपुट में जाओगे, आउटपुट डायमेंशंस पार्ट पे, तो यहाँ पे आपको मिलता है frame rate twenty four frame per second. Okay, आप पच्चीस फ्रेम पर सेकंड कर सकते हो एज you wish. तो अभी मैं इसको चौबीस फ्रेम पर सेकंड ही रखूंगा, क्योंकि एक सेकंड एक फ्रेम को मैं स्किप करूंगा इसके ऊपर, ताकि हमारा Walk Cycle बिल्कुल प्रॉपर हो। प्लस स्टार्ट फ्रेम और एंड फ्रेम, मतलब आपको एक सेकंड का एनिमेशन पहले एक Walk Cycle तैयार करना है, जैसे लेफ्ट और राइट ओनली।
तो ये आपको रखो वन फ्रेम स्टार्ट होगा और ट्वेंटी फाइव फ्रेम इंड होगा इसका। तो आप देखोगे इसका ये टाइमलाइन पे अगर मैं देखता हूँ, आप इसको ड्रैग करके बीच में लेके आओ तो आपका ये रेंज स्लाइडर को आप थोड़ा सा बड़ा कर सकते हो, बढ़ा के लाइक आप देख सकते हैं यहाँ से, और बिगेस्ट कर सकते हो इसे, या आप इसको जूम इन जूम आउट करके आप इसको बड़ा कर सकते हो, मिडिल माउस बटन से सेट करोगे जैसा कि मैंने आपको बताया है पहले। तो आप देखोगे वन फ्रेम और लास्ट फ्रेम हमारा twenty four frame twenty five frame है एंड फ्रेम। तो ये इसके बीच का हमारा एक सेकंड का एनिमेशन होगा। ओके, वैसे मैं जो ये आपको एनिमेशन बता रहा हूँ Walk Cycle, बहुत ही ईजी वे में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, और फ्यूचर में अगर आप ज़्यादा कॉम्प्लेक्स character के ऊपर करोगे तो और भी आपको ज़्यादा रिगिंग में फ्लेक्सिबिलिटी लाना पड़ेगा, सॉरी रिगिंग में भी लाना पड़ेगा इनफैक्ट, और एनिमेशन में भी लाना पड़ेगा, उसके हिसाब से स्मूथ करना पड़ेगा। तो पहला जो हमारा ये पोज होगा, चलिए हम लोग शुरू करते हैं इसको। पहले डायरेक्ट हमें बहुत ही लीनियर तरीके से हम इसके ऊपर एनिमेशन करेंगे, की फ्रेम करेंगे। हमारा ये टाइमलाइन है जो अर्लियर वीडियो में मैंने इसलिए बेसिक बताया था। और ये हम पहला पोज को देखते हैं ध्यान से। अगर मैं पहला पोज को थोड़े देर के लिए मैं इधर रखता हूँ, मेरा स्क्रीन थोड़ा सा नहीं दिख पा रहा है पूरा फुल स्क्रीन पे, तो मैं थोड़ा सा देखता हूँ। पहला हमारा कॉन्टैक्ट पोज बताता है वन फ्रेम और ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे ये पोज होगा। मान लो कि character हम इस लेवल पे रखा हूँ मैं इस character को, जैसा आप देख रहे हो। तो फर्स्ट आप लेफ्ट व्यू पे जाओ, आप by pressing three num lock का, तो आपको लेफ्ट व्यू में जाता है। उससे पहले आप देखो कि राइट कौन सा है, तो ये राइट फुट है। ओके, और इसको हम लेके चले जाते हैं पोज मोड पे। और ये जो वायर दिखता है, हर एक कंट्रोल को सेलेक्ट करने के बाद हमें जो वायर दिखते हैं यहाँ पे, वायर फ्रेम समथिंग कुछ ऐसा, इस, इसका कनेक्शन ऐसे आप सबको सेलेक्ट कर लो तो ये वायर दिखते हैं। इसको आप क्या करो, इसको आप हाइड कर सकते हो। हाइड करने के लिए आप जाओ यहाँ से ये इसका ओवरले प्रॉपर्टी पे, then आप इसको रिलेशनशिप लाइंस को ऑफ कर दो, तो आपका ये रिलेशनशिप लाइन नहीं दिखेंगे, तो आपको जस्ट स्मूथ दिखेगा। ऐसे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये हम करते हैं। फिर पहला हमारा राइट लेग है जो आगे की तरफ जा रहा है अकॉर्डिंग टू this image, आप देख सकते हो। और ये इमेज मैं वैसे आपको लिंक में डाल दूंगा, आप इसको डाउनलोड करके देख सकते हो, इसको आप रेफरेंस ले सकते हो। नहीं तो ऐसा आपको Walk Cycle का आपको ऐसा रेफरेंसेस मिल जाएंगे आपको गूगल में, आप सर्च करेंगे तो काफ़ी मिलेंगे। तो जो मैं फॉलो कर रहा हूँ वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि स्टूडेंट लेवल पे इससे समझना बहुत आसानी होगी आपको, वो मैं कर रहा हूँ। तो चलिए, पहला जो हमारा जो स्टेप था, थ्री प्रेस करके हम लोग साइड पे जाते हैं और right leg selected, G press करके आप इसको ड्रैग करके ले जाओ।
वाई एक्सिस पे, है ना, वाई एक्सिस पे एक बिल्कुल सीधा रखेंगे तो आप देख लो कि कितना आपका डिस्टेंस फुट के बाद होगा एज पर my image. आप देखोगे राइट फुट जो गया है और इसका पोजीशन कैसा है, इसका पोजीशन देखोगे हील टच होता है पहले। तो हील टच करने के लिए हमारा ऑलरेडी यहाँ पे कंट्रोलर्स बने हुए हैं, तो चले जाओ आप इस कंट्रोल के ऊपर, जिस कंट्रोल सेलेक्टेड, फिर से आप थ्री प्रेस करके लेफ्ट में चले जाओ, इसको आप रोटेशन करो तो आप देखोगे कि ये आपका हील टच हो रहा है। यहाँ पे हील टच होने के बाद थोड़ा सा अगर मैं चाहूँ तो इसको और ड्रैग करके बाय प्रेसिंग जी और इसको ड्रैग करके हम ले जा सकते हैं, सॉरी एक्स एक्सिस पे, ओ सॉरी एक मिनट, बाय प्रेसिंग जी और ड्रैग करो तो आप देखोगे वाई एक्सिस पे यहाँ तक जा रहा है। और थोड़ा सा आप इसको सेलेक्ट करके बाय प्रेसिंग जी और डाउन लेके आ जाओ इतना, तो आप देखोगे थोड़ा सा लेग स्ट्रेच हो रहा है, बट don't worry, stretch होने दो। और लेफ्ट लेग को आप सेलेक्ट करो और आप यहाँ से भी आप बेहतर होगा कि आप इसको मूव करके ले जाओ और ये जाता है तो सेम हम ऐसे we type का कुछ बना लेते हैं। और इसमें आप देखोगे कि ये टो टच हो रहा है इसका लेफ्ट लेग का और इसका हील टच हो रहा है, which is called contact pose. तो इस कॉन्टैक्ट पोज का हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपका जो हिप कंट्रोल है this one, इस हिप कंट्रोल को आप एक बार थोड़ा सा ड्रैग करके डाउन ले आओ इतना, तो आपका लेग मतलब ऐसा इसमें टच हो जाएगा समथिंग इतना पे। जब ये डेफिनेटली आप जब कॉन्टैक्ट मोड में रहेगा तो आपका हिप का पोजीशन नीचे आएगा और वैसे ही हम इसका हैंड का भी पोजीशन नीचे लाएंगे। वैसे वन प्रेस करके पहला पोज बनाने में जो हमें करना पड़ेगा, और जी इसको आप ऐसे ड्रैग करके ले आओ इधर और आर प्रेस करके सामने ले आओ। अगर आपको लगता है कि आर प्रेस करके थोड़ा सा हैंड को ऐसे मुड़ा हुआ ये समथिंग फिस्ट हाफ फिस्ट रहेगा तो आप ऐसे रख सकते हो समथिंग ऐसा। एंड सेम मैं इसके साथ करता हूँ, इसको ड्रैग करके इसके सामने ले आओ नीचे और आर प्रेस करके इसको रोटेशन कर लो और इसे भी आप थोड़ा सा आर प्रेस करके ड्रैग करके ऐसे ही पोजीशन बना लो समथिंग इसका जो हैंड का है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है। और ये जो इस टाइप से जो हमारा हैंड आ रहा है, अगर मैं इसका दोनों का हैंड कंट्रोल सेलेक्ट करता हूँ बोथ, और यहाँ पे ये जो लोकल आपका जो ट्रांसफॉर्मेशन है इसको आप ग्लोबल कर दो, फिलहाल ग्लोबल मोड पे इसको ऑन कर दो। तो ग्लोबल मोड पे आप वाई एक्सिस और जेड एक्सिस जो होगा आपको जो व्यू पोर्ट पे दिखता है उसके अकॉर्डिंग रहेगा। हाथ को पहले मैं ऐसे रखता हूँ और चूंकि इसका हिप का जो पोजीशन रहेगा उसके हिसाब से मैं रख लेता हूँ। और पहली बात कि अगर हैंड का कंट्रोल का रेफरेंस हमारा इमेज के हिसाब से नहीं है तो ये हमें खुद कंसिडर करना पड़ेगा कि लेफ्ट लेग के साथ राइट हैंड होगा और राइट लेग के साथ लेफ्ट हैंड होगा। हमेशा याद रखना अपोजिट होता है। आप देखोगे किसी को चलते हुए तो नॉर्मली वही होता है। तो ये राइट लेग है, राइट लेग के तरफ ये हैंड निकलेगा बाहर की तरफ। इसको मैं थोड़ा सा ड्रैग करके इतना पे रखता हूँ, लाइक इतना पे जाएगा मान लो, और थोड़ा सा आप इसको अप रखो। एक पोजीशन बनाना है, आप ऐसे रोटेशन कर दो इस पोजीशन पे कि एक पोजीशन बनाना है उसके हिसाब से कि ये चलना आरंभ करेगा कैसे होगा। और ये जो राइट हैंड है, राइट हैंड को लेफ्ट लेग के बैक की तरफ जा रहा है तो इसको हम पीछे रखेंगे, बैक करेंगे। तो मूव टूल सेलेक्ट करके आप सिंपली आप यहाँ से करो, इसको पीछे की तरफ रखो और थोड़ा सा इसे भी अप कर दो ताकि आपका ये ये पोजीशन स्ट्रेच ना हो, अननेचुरल ना लगे। तो आप जितना भी इसको नेचुरल करने की कोशिश करो, प्लस इसको रोटेशन कर दो इस एंगल पे, समथिंग समथिंग ऐसा हो गया। जस्ट आप इतना पे रख सकते हो इसको, और सिंपली इसको भी मैं ड्रैग करके इतना पे रख देता हूँ, मान लो जस्ट this way, है ना, इस टाइप से। तो ये हमारा हैंड का जो पोजीशन होगा पहला, और लास्ट का जो ये हम देखेंगे थ्री फ्रेम पे, और इस पे हम देखेंगे, आपको ये पार्ट थोड़ा सा लंबा लगेगा लेकिन आ, ये आपको सीखना पड़ेगा इसको। अब इसको मैं टच करता करता हूँ इसका टो को, टो टच करने के लिए इसको रोटेट करो और थोड़ा सा इसको और बैक लेके जाओ, जितना आप पोजीशन पे ही बिल्डअप हो रहा है उसके अकॉर्डिंगली आप इसको सॉरी इसको सेलेक्ट करके थोड़ा सा टो कंट्रोल को डाउन करो। तो आप देखोगे कि लगभग आपका ये पोजीशन अगर बन रहा है तो ठीक है, अदरवाइज थोड़ा सा और हमें बैक जाना पड़ेगा इतना। सो, अब आप देख सकते हो कि ये पोजीशन करीब करीब आपका फुलफिल होता है। अगर आप सिर्फ लेग का पार्ट को सिर्फ देख सको तो आप देख सकते हैं कि ये आपका ये वाला करीब करीब आपका मैच हुआ। जैसे मैंने बोला था कि आ, इसका जो टो टच सॉरी इसका टो टच होगा लेफ्ट का और राइट का हिल टच होगा, तो ये कॉन्टैक्ट पोज हमारा एक बन जाता है। तो जैसे हमने ये पोज बना लेते हैं, फिर हम लोग क्या करते हैं, ए प्रेस करके जितने भी कंट्रोलर है और इसे ग्लोबल कंट्रोल को, स्केल कंट्रोल को ऑफ कर दो, मतलब इसको डिसलेक्ट कर दो। बाकी कंट्रोल में आपका ये लगेगा, की फ्रेम लगेगा। तो मैं ए प्रेस करके पूरा कंट्रोल को सेलेक्ट करके रखा हूँ। आप देखोगे कि पूरे कंट्रोल्स जितने भी हैं, इसका हैंड और सभी का सारा कंट्रोल आपका सेलेक्टेड है। और थोड़ा सा अगर चाहोगे तो इसको आप पहले ही सेट कर लो। ये इसका जो हैंड है ये थोड़ा सा आगे की तरफ ऐसे निकलेगा और ये हैंड थोड़ा सा आगे की तरफ ऐसे निकलेगा। अब फिर से ए प्रेस करो, ऑल सेलेक्ट हो गया, और इसको डिसेलेक्ट कर लो अगेन। और हम करते हैं आई प्रेस करते हैं इंसर्ट की फ्रेम के लिए। और अभी हमें लोकेशन एंड रोटेशन दोनों चाहिए, स्केल की जरूरत नहीं है। तो आपको देखोगे एक इनिशियल की फ्रेम आपका लग जाता है यहाँ पे। ओके ओके नहीं लगा, एक मिनट, ए प्रेस करो, इसे डिसेलेक्ट करो, then I press करो, इनिशियल लोकेशन एक मिनट, ओ सॉरी, यहाँ पे आप थोड़ा सा डाउन करो। ये एक्चुअली क्या होता है, कभी कभी आपको मिस कर जाता है, तो आप मिडिल माउस बटन ड्रैग करके इसको जब सेट करते हो तो हमेशा रखना इसको नीचे की तरफ आप मिडिल माउस बटन से ड्रैग करोगे तो आपको ये डिस्प्ले होगा। तो हमारा पहला ये की फ्रेम लगा और सेम पोजीशन जो है इसका ऑल सेलेक्टेड, सेम पोजीशन जो आप देख रहे हो इसका, ये पोजीशन पच्चीस फ्रेम पे सेम होगा। तो मैं इसको यहाँ पे लेके जाता हूँ पच्चीस फ्रेम पे, और यहाँ पे भी जाके आई प्रेस करेंगे और लोकेशन रोटेशन इंसर्ट करेंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे जब हम ब्लैंक की फ्रेम कोई बिना कोई चेंजेस किए हुए जो पहला फ्रेम और एंड फ्रेम डालते हैं तो आपको ऐसे एक स्लाइड दिखाता है, मतलब कि पहला में जो वैल्यू था वही वैल्यू हमें पच्चीस फ्रेम पे मिल रही है। तो इसे हम क्या करेंगे, इसको हम थर्टीन फ्रेम पे जाएंगे क्योंकि उसका हाफ होगा थर्टीन फ्रेम। आप देख लो यहाँ पे जैसा मैंने बोला था कि वन फ्रेम और ट्वेंटी फाइव फ्रेम पे आपका सेम पोजीशन हुआ। ये जो पोजीशन हमने कॉन्टैक्ट बनाया है साथ साथ में लेफ्ट राइट दोनों को करेंगे तो अब ये थर्टीन फ्रेम पे जो जा रहा है आप देखोगे थर्टी फ्रेम पे जो कॉन्टैक्ट है सेम रहेगा, सिर्फ लेफ्ट का राइट हो जाएगा, राइट का लेफ्ट हो जाएगा। ओके, तो ये करने के लिए आप यहाँ पे क्या करोगे, सिंपल ऑल सेलेक्टेड और सेम हम सेलेक्टेड रखते हैं ऑल को, ऑल सेलेक्ट कर लो और इसको डिसलेक्ट कर लो, इसकी ज़रूरत नहीं है अभी ये सेलेक्ट करने का। तो ऑल सेलेक्टेड और यहाँ पे अगर आप राइट क्लिक करो और यहाँ पे पेस्ट फ्लिप कर देते हो, ओके नो सॉरी, यहाँ पे पहले की फ्रेम लगा दो, सॉरी सॉरी वन प्रेस करो, लोकेशन रोटेशन एक बीच में डाला लेकिन कोई चेंजेस नहीं हुआ। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पे पहला फ्रेम पे जाके कॉपी करता हूँ, इसका राइट क्लिक कॉपी, और इस फ्रेम पे जाता हूँ मैं राइट क्लिक और इस पे करते हैं पेस्ट फ्लिप। पेस्ट फ्लिप जैसे करोगे तो जो भी राइट साइड के लिए था वो लेफ्ट साइड के लिए ऑटोमेटिक हो गया हमारा। ये देखो ये बिल्कुल आसान है। तो अब देखोगे कि ये इससे बेनिफिट क्या हुआ, अगर पहला फ्रेम पे और दूसरा फ्रेम पे है ना सेम है, आप देख सकते हो ना, तो इसका जो कॉन्टेक्ट पोज में जो पोजीशन चाहिए आप ध्यान से देखोगे इमेज को, अगर आप ध्यान से देखो तो ये कॉन्टेक्ट पोज का जो हाइट है equal to this contact pose का हाइट सेम है। तो हमने हिप हिप कंट्रोल में कुछ चेंजेस नहीं किया, सिर्फ हमने लेफ्ट और राइट, राइट टू लेफ्ट आपका यहाँ पे फ्लिप हो जाता है। जब ये चलेगा आप इसको एक बार प्ले करके देखो तो आप देखोगे कि इस टाइप से कुछ समथिंग आपका स्लाइड करेगा। ऐसा लग रहा है कि ये ऐसे नॉर्मल ये स्लाइड कर रहा है एक जगह पे, जस्ट आप देख सकते हो, है ना। तो ये आपका पहला एक काम खत्म हो गया। चलिए इसको स्टॉप करो, पहला फ्रेम पे जाओ।
दूसरा, अगर आप देखोगे ध्यान से इसका डाउन पोज, ये डाउन पोज हम अगर फोर फ्रेम पे रखते हैं और वो वही फ्रेम अपोजिट करना हमें सिक्सटीन पे जाके, तो देखो सेम चीज़ अभी four frame to sixteen frame, तो याद रखो इसको फोर फ्रेम पे आपका पोजीशन कैसा, बिल्कुल डाउन है। सबसे डाउन पोजीशन होता है जब आपका फोर पे होगा। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ से फिर से फोर्स लगता है और पासिंग में जाता है, फिर पिक पे जाता है, फिर कॉन्टेक्ट पे आता है। ऐसे ये साइकिल चलता रहेगा, वो Walk Cycle हो जाता है। तो आप देखो अभी आप फोर फ्रेम पे जाओगे, then four frame पे हम जाके देखते हैं इसका पोजीशन सेट कैसे करना है। तो let's see, जैसे आप फोर फ्रेम पे जाएंगे, अब ध्यान से आप इसको साइड व्यू पे रखो और आप इसे ऑन करो। तो ये डाउन पोज के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कि ये जो इसका जो ये लेग है, लाइक this leg, इस लेग को थोड़ा सा बैक लेके आएंगे लिटिल बिट। आप ध्यान से इसको आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप इसको साइड में रखो। तो ये आप यहाँ पे सबसे पहले इसका जो रोटेशन हमने किया था, इसको हम लोग रोटेशन को रखेंगे R sorry alt plus R कर दो। तो ये क्या करेगा, ऑल्ट are करने से, और इसे भी सेलेक्ट करो, ऑल्ट are करो, मतलब जो भी रोटेशन का पोजीशन था उसको आप फिक्स कर दो कि यहाँ पे रहेगा समथिंग ऐसा, और इसके हिसाब से थोड़ा सा बैक आ जाएगा इतना पे, ओके। और ये पोजीशन थोड़ा सा आगे की तरफ जाएगा यहाँ पे, और ये थोड़ा सा और अप हो जाएगा आर प्रेस करके this much, मतलब ये यहाँ से ये डाउन पोजीशन है और और भी डाउन हो जाएगा आपका ये लिटिल बिट। और तो थोड़ा सा हैंड का भी, दोनों हैंड को भी सेलेक्ट कर लो और हिप्स कंट्रोल को सेलेक्ट करो और थोड़ा सा और डाउन कर दो, मतलब अल्टीमेट डाउन पोज हो गया ये, मतलब सबसे डाउन पोज में अभी है। और चाहो तो थोड़ा सा इस character को आप आगे की तरफ रोटेशन करके थोड़ा सा ऐसे पोजीशन बना दो, समथिंग ऐसा, आगे की तरफ थोड़ा सा झुक जाता है। और फिर से हम ऑल सिलेक्शन करते हैं और इसे इस कंट्रोल को ये कर दो, आप डिसेलेक्ट कर दो और फिर से क्या करो, आई प्रेस करो। आई प्रेस करने के बाद इंसर्ट लोकेशन एंड पोजीशन, तो आपका ये आ गया। अब यही फ्रेम सेम कॉपी करके हम लोग ले जाएंगे। सबसे पहले आप चले जाओ फोर्टीन के बाद सिक्सटीन पे जाओ। सिक्सटीन फ्रेम पे जाने के बाद सबसे पहले सेम सेलेक्टेड आप इसे यहाँ से कॉपी करो, राइट क्लिक कॉपी, और सिक्सटीन फ्रेम पे जाओ और यहाँ पे जाके आप आई प्रेस कर दो। ऐसे भी हो सकता है आप इसको आई प्रेस करेंगे, I then location rotation, मतलब इसका पोजीशन इसका पोजीशन सेम हो गया। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा, फिर से राइट क्लिक कॉपी, कॉपी कर लिया था वैसे, फिर से मैंने किया और फ्लिप पेस्ट करता हूँ। तो जैसे फ्लिप पेस्ट करूँगा तो आप देखोगे कि ये इसका पोजीशन उल्टा हो गया, जैसा मैंने इसके लिए उल्टा किया था इसका। आप देखो ध्यान से, फोर ये जो राइट लेग है वो आगे ग्रीन वाला दिखा रहा है और सिक्सटीन पे आते हैं तो फिर से रेड वाला आगे दिखा रहा है, ग्रीन वाला पीछे दिखा रहा है। मतलब ये कि आपका लेफ्ट राइट ये कुछ ऐसा हो गया। तो अभी एक बार प्ले करके देख सकते हैं कि अभी कैसा पोजीशन दिख रहा है। स्पेस बटन प्रेस करके एक बार देखो तो अभी थोड़ा सा एक पोजीशन आपका थोड़ा सा परफेक्ट दिखा रहा है चलने का एक जितना होना चाहिए। अब इसके बाद स्टॉप करो। नेक्स्ट आप ले लो पासिंग, पासिंग फ्रेम, मतलब पासिंग फ्रेम के बाद एक पिक फ्रेम बनाना है, उसके बाद आपका एनिमेशन खत्म हो जाएगा एक नॉर्मल रूप से। अब इसी को एडवांस में करोगे तो आपका कंट्रोलर ज़्यादा मिलता है, जैसे फुट कंट्रोल्स में भी आपको दो तीन कंट्रोल्स मिलते हैं, इसको और सफिशिएंटली आप इसको मॉडिफाई कर सकते हो। लेकिन जैसा हमारा कार्टून एनिमेशन है इसके लिए इतना इनफ होगा, इतना भी Walk Cycle अगर बना के दिखाते हो तो आपको सक्सेसफुल आपका project हो जाएगा। तो क्या करेंगे, हम सेवन फ्रेम पे जाएंगे स्लाइड करके, सेवन फ्रेम पे बोलता है पासिंग। पासिंग मतलब ये समझो कि ये जो राइट लेग है, राइट लेग याद रखना, लेफ्ट राइट का ही बस यहाँ पे आपको समझना है। आपको ये इमेज से पता चल जाएगा कि जो इसमें जो ये जो एक ब्लैक स्पॉट दिखा रहा है, मतलब ये है आपका लेफ्ट का और ये राइट का है। मतलब यही आप देखो यहाँ पे ये लेफ्ट है और ये राइट है, फिर से ये लेफ्ट है और ये जो हिडन है इसके पीछे राइट है, और ये ये राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया, फिर से ये आपका लेफ्ट और ये राइट, और फिर से राइट आपका ऐसा हो जाता है। मतलब ध्यान रखना यहाँ पे थोड़ा सा। तो अभी हमारा क्या है, सेवेंथ फ्रेम पे बताता है, सेवेंथ नाइनटीन पे जाएगा पासिंग। तो पासिंग में आप देखोगे कि जो राइट लेग है बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा, या जब ये स्ट्रेट रहेगा तो डेफिनेटली आपका हिप एकदम बिल्कुल अप, थोड़ा सा पासिंग में थोड़ा सा अप जाएगा और पिक पे थोड़ा सा और ऊपर होगा। तो अभी देखो, पहले मैं पासिंग पोज को बनाने की कोशिश कर रहा हूं, तो हमारा राइट लेग बता रहा है कि बिल्कुल स्ट्रेट होगा। देखो यहाँ पे राइट लेग बिल्कुल स्ट्रेट होगा, तो स्ट्रेट करो। राइट लेग कौन है, ग्रीन वाला, तो ग्रीन वाला है। मैं साइड में जाता हूँ, साइड व्यू पे, और इसे ध्यान से देखोगे कि ये इधर आ रहा है सेवन पे, ओके। और सेवन पे आपका बिल्कुल ये सबसे पहले कि ये सेलेक्ट कर लो, दोनों का हैंड कंट्रोल सेलेक्ट कर लो, दोनों साइड का आप लगे तो आप ऐसे घुमा के रोटेशन करके दोनों को हम प्रॉपर सेलेक्ट करेंगे, लाइक this hand, मतलब हैंड को सेलेक्ट करो एक साथ, दोनों काम हो जाएगा, हिप को और फिर हैंड कंट्रोल को, लेफ्ट राइट दोनों को। फिर से थ्री प्रेस करें, साइड में जाएंगे। सबसे पहले कि इसको आप बिल्कुल स्ट्रेट रखोगे, ओके। और ये जो हमारा लेग हो रहा है, मतलब इतना स्ट्रेट रखने के बाद पहले तो आप एक की फ्रेम डाल दो, आई प्रेस कर दो, जितना सिलेक्शन है उतना पे आप पहले एक डाल दो। तो ये आप एक बार चेक करो कि ये जब आपका लेग आ रहा है और ये पीछे जाके यहाँ पे स्ट्रेट होता है, ओके, और ये स्ट्रेट होता है, और ये हमारा जो लेग है, this leg, ये लेग भी आपका थोड़ा सा रोटेशन इस वे में होगा, लाइक इसको रोटेशन कर लो ऐसा, या इसका पहले का रोटेशन जो भी हम पहले ऑल्ट are press करके रीसेट कर देते हैं दोनों का ऑल्ट are से, तो आपको तब आपको आइडिया मिलेगा। फिर आर प्रेस करके इसको इस मोड पे रखेंगे और थोड़ा सा ये अप होगा, लाइक इतना, ये आपका पासिंग के लिए। और डेफिनेटली आपका ये जो पार्ट होगा लिटिल बिट आप इसको सामने रखो और इन सब को इस कंट्रोलर को सेलेक्ट करके थोड़ा सा जी प्रेस करके ऊपर ले जाओ जस्ट और इतना। एंड इसको अगर मैं एकदम स्ट्रेट रखूं इसके साथ, और इसका भी रोटेशन को आप ख़त्म कर दो, लाइक इसका ऑल्ट are, और अगर ये रोटेशन है तो ऑल्ट are press करके एकदम बिल्कुल ये बिल्कुल प्लांटेड होगा, फुट जो होगा इसमें प्लांटेड होगा समथिंग स्ट्रेट बैलेंस के साथ। और ये आपका ये जो लेग का जो पार्ट है, like this is okay, but इसको थोड़ा सा आप इसको इतना पे ला के रखिए, तो आप देखोगे कि ये थोड़ा सा पिक पोजीशन पे है, लेकिन थोड़ा सा और इतना पे हम इसको रखेंगे, लाइक this much, just इतना पे रख लो। तो इस टाइप से अगर जो भी हमने सेट किया, ऑल सेलेक्ट करेंगे, ऑल then deselect करेंगे इसका जो ग्लोबल कंट्रोल है, then I press करेंगे अगेन और लोकेशन रोटेशन इसमें पुट करेंगे। तो ये गया और ये, तो ये जो सेवन पे जो हमारा जो पोजीशन बन रही है वही पोजीशन को हम लेके जाएंगे कितना पे, आप देख सकते हो। आप चार्ट को हमेशा रखना सेवन एंड नाइनटीन के ऊपर, ओके। मतलब इसका नाइनटीन पे अगर मैं लेके जाता हूँ ड्रैग करके यहाँ पे नाइनटीन पे, तो नाइनटीन फ्रेम पे जाके सेम जो सेलेक्टेड है ऑल, इसको इंसर्ट करो, या आप अगर डिसेलेक्टेड है तो एक बार ए प्रेस करो, सारे कंट्रोलर सेलेक्ट होंगे जब आपका पोज मोड पे होगा, ध्यान रखना। तो ये पोज मोड पे सिर्फ कंट्रोलर ही सेलेक्ट होंगे। और यहाँ पे तो हमारा ये पोज था ना, हाँ, ये पोज को कॉपी करो, कॉपी, और सबसे पहले जाके उन्नीस पे जाओ, उन्नीस पे राइट क्लिक करो, इसको पेस्ट फ्लिप कर दो, सॉरी पहले पेस्ट पेस्ट कर लो, और फिर हालांकि उसी कॉपी पे आ जाना चाहिए, कंट्रोल कॉपी और यहाँ पे जाके राइट क्लिक पेस्ट फ्लिप, तो पेस्ट फ्लिप फिर से हो गया, जो राइट था ऊपर नीचे ये हो गया, उल्टा हो गया। तो हमारा इस तरीके से ये भी एक पोज बन जाता है, आप देख सकते हो। ओके, सो आप एक ध्यान से देखोगे कि आपका एनिमेशन समथिंग ऐसा हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा एनिमेशन में जर्क होगा। जर्क वगैरह मैं इस पार्ट में नहीं, अगला पार्ट में मैं बताऊंगा कि जर्क को और हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो हमारा लास्ट एक पिक पॉइंट बचा है जो ये पिक पॉइंट्स जो दस और बाईस पे, दस एंड बाईस फ्रेम पे होनी चाहिए। तो दस एंड बाईस फ्रेम पे आप देखोगे कि बहुत क्लोज टू कॉन्टैक्ट पोज है, जैसे कॉन्टैक्ट पोज जितना क्लोज में है वैसे ही करीब करीब करना है और ये सबसे पिक होगा। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। ओके, तो जस्ट प्ले बंद करो, पहले स्टॉप करो। अब अभी चले जाओ टेन फ्रेम पे। जैसे टेन फ्रेम पे आते हो तो टेन फ्रेम पे हम जैसा हम यहाँ पे देखेंगे पिक पॉइंट है, तो सबसे पहले पिक पॉइंट के लिए टेन फ्रेम पे जाके पहले हिप कंट्रोल को सेलेक्ट करो और हैंड कंट्रोल को, both hand control then hip control selected, और लेफ्ट व्यू पे जाके आप इसको बिल्कुल पिक रखो कि अब तक का सबसे पिक पोजीशन रहेगा आपका। ये ये पिक पोजीशन जब होगा इतना इतना पे, मतलब सबसे अल्ट्रा पिक होगा। और तो इसका पोजीशन क्या होगा, डेफिनेटली आपका ये जो पार्ट है इसको अल्ट जी सॉरी इसको आप अल्ट are press करो, इसको रोटेशन ऐसे रखेंगे और थोड़ा सा इसको आप इस कंट्रोल को सेलेक्ट करके ले जाओ इतना पे, और ये सॉरी इसे नहीं, सॉरी इसे सेलेक्ट करो, इसको थोड़ा सा अप ले जाओ इतना पे। ये जो बनाया था हमने कंट्रोल, हिल कंट्रोल को, और हिल के हिसाब से it's okay. और फिर से ये आपका आएगा, इसका तो टो कंट्रोल को सेलेक्ट करेंगे, आप जूम कर लो ऐसे, टो कंट्रोल करके, और थोड़ा सा इतना ही आप करो, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये पीक पोजीशन पे है। तो और भी हम पीक पोजीशन कर सकते हैं इसके अलावा। तो all selected, again hip control है, then hand control, then थोड़ा सा और अप कर लो, जस्ट अल्ट्रा पिक होगा ये, सबसे पिक जैसा मैंने बोला था। और इसे अब थोड़ा सा और इसका हील को सेलेक्ट करके अप कर दो, लाइक this much. तो ये हमारे एक पोजीशन हुआ। और मैं क्या करूँगा, ऑल सेलेक्टेड, चले जाओ यहाँ पे, ए प्रेस करो, then इसे डिसलेक्ट करो और आई प्रेस करेंगे और इंसर्ट लोकेशन रोटेशन, और इसी फ्रेम को कॉपी करो और चले जाओ ट्वेंटी ट्वेंटी टू फ्रेम पे, उसका opposite, then paste, same paste हो गया। और जैसा कि आपको मैं बताता हूँ, इसको अगर कॉपी करता हूँ फिर से कर लो और इसको अपोजिट कर दो, इस पे जाओ, राइट क्लिक करो, पेस्ट फ्लिप, तो पेस्ट फ्लिप हुआ तो आपका फिर से ये ऐसा हो गया। अब अब देखो इस तरीके से आपका पूरी फ्रेम कंप्लीट होता है नॉर्मल। और इसमें आप देखोगे जो थोड़ा बहुत जो जर्क होता है, जर्क को मैं इसमें नहीं, अब अगला पार्ट में मैं बताऊंगा, लेकिन आपको एक एटीट्यूड दिख रहा है कि एक character को कैसे हम प्ले करेंगे और कैसे Walk Cycle कराएंगे। तो आज का पार्ट में मैं बस इतना ही बताना चाहूँगा। I hope कि आप इसको समझ पाओगे, सीख पाओगे। और एक काम और मैं इसमें कर देता हूँ साथ साथ में, बैक जाओ, इसके जितने भी मैसेज हैं, लाइक ऑल मेश सेलेक्टेड, आप चले जाओ ऑब्जेक्ट मोड में, then all mesh selected, जितने भी मेश है इसको आप स्मूथ कमांड एक लगा दो इसके ऊपर, ताकि जो भी आपका स्मूथ दिखे। जैसे थोड़ा सा इसे सेलेक्ट करेंगे, all selected and including this also, all selected आप सभी पे एक बार लगा सकते हो या एक एक को करके लगाना पड़ेगा आपको। यहाँ पे मॉडिफायर एक लगा लो, सब डिवीजन सरफेस, और इसको बस ज़्यादा नहीं स्मूथ रखेंगे, एक आइट्रेशन या दो आइट्रेशन रख लो। इससे क्या होगा कि आपका जो इसका जो लेग में जो ये वेरिएशन था, जो स्ट्रेच हो रहा था, वो आपको ठीक दिखेगा फिर समथिंग। तो वैसे आप सब पे कर लो। जस्ट अगर आप हैंड को भी देखोगे कि ये जो फेसेस फेसेस दिख रहे हैं, इस पे भी जाके आप एक बार सब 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 डिवीजन सरफेस लगा लो तो आपको वैसे स्मूथ दिखेंगे लाइक this. तो चलिए आज का पार्ट आपको कैसा लगा आप ज़रूर मुझे बताएंगे। बस मैं नॉर्मल तरीके से आपको बताने की कोशिश किया ये एनिमेशन, ये बहुत डिटेल एनिमेशन नहीं है, बट हाँ इस इस टाइप का अगर आप ये करना चाहते हो एनिमेशन लाइक गेटिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो इसके लिए it's better. और आप इसको तो इसको हम लोग प्रोग्रेसिव कैसे बनाएंगे आगे वो भी मैं बताऊंगा, फेशियल एक्सप्रेशन कैसे होगा वो तो मैं सीन जब डेवलप करूंगा तो उसमें बताऊंगा। तो ये हमारा Walk Cycle था आज का पार्ट। आपको जैसा भी लगा होगा, आप अगर अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करना, इसमें लाइक जरूर करना वीडियो को, ताकि मैं आपको और अच्छे से आपको कन्विंस कर सकूं, पढ़ाने की कोशिश करूं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।